नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे आँखों की सभी समस्याओं की और आपको बताएँगे आँखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए, आँखों को स्वस्थ रखने के लिए कुछ घरेलू उपाय जिनकी मदद से निश्चित तौर पर आप आँखों की रोशनी को बढ़ा सकेंगे, आँखों की बीमारियों से सुरक्षित रह पाएँगे। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहता हूं दोस्तों, आप यहां पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। इस बटन को दबा करके आप हमारी सदस्यता ज़रूर ले लीजिए ताकि आप हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो रोज़ देख पाएँ, उनसे फ़ायदा उठा पाएँ। आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए किस तरीके से आप धनिये का उपयोग करें या अन्य घरेलू उपाय का उपयोग करके अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ा सकेंगे। साथ ही इन उपाय से आँखों की किसी बीमारी को भी ठीक कर पाएंगे। तो ऐसे ही कुछ साधारण लेकिन बहुत कारगर nuskhe आज के वीडियो में आपको बता रहा हूँ। इनमें सबसे जो पहला उपाय है वो है हरे धनिये का। अक्सर हमारे घरों में हरा धनिया यूज़ किया जाता है, बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है आँखों के लिए। पहले के समय में हरे धनिये की चटनी अक्सर अधिकतर घरों में खाई जाती थी। आजकल लोग नहीं खाते हैं, कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती या बनाने की झंझट बोले या कोई अन्य समस्या, लेकिन पहले के लोग अक्सर इसका यूज़ करते थे। आप ये मान के चलें कि सप्ताह में छः दिन कम से कम धनिये की चटनी अधिकतर लोग खाते थे। उसकी वजह ये थी कि धनिया पेट से लेकर आँखों में और खून के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, साफ करता है इनको, डिटॉक्स करता है, इनको बढ़ाता है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ है अगर देखा जाए घरेलू उपाय में। तो हरे धनिये को थोड़े से घी में मिलाकर, हरे धनिये का पहले आपको रस निकाल लेना है और थोड़ा सा उसमें घी मिला लें। चाहे तो आप दो बूंद ले लें धनिये का रस और एक बूंद ले लें उसमें देसी घी, तीनों को मिला करके आंखों में थोड़ी थोड़ी डाल लें। इसको यदि आप दिन में एक बार भी प्रयोग कर लेते हैं, सिर्फ एक बार रात को सोते समय आप इसको डालकर सो जाएं, आंखों की जो लोगों की आंखें लाल हो जाती, बिल्कुल एकदम लाल, कई लोगों की आंखें रहती दिन भर चौबीस घंटे उनकी लाल बनी रहती है। जो लोग ज़्यादा धूल मिट्टी का काम करते हैं उनके लिए यदि वो इतना कर लें, रात को सोते समय आंखों में हरे धनिये का रस थोड़ा सा देसी घी मिला करके डाल लें तो आंखें उनकी आधे घंटे के अंदर पूरी तरीके से सफ़ेद हो जाएंगी और जो धूल मट्टी है, जो भी गंदगी जमा हुई है, जिस कारण से भी आपकी आँखें लाल हो रही, वो पूरी तरीके से सफ़ेद हो जाएगी। और आँखों का जो नुकसान, स्किन पर आँखों की नुकसान हो जाता है, वो सभी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा आँखों की जिनकी रोशनी कम है, कम दिखता है, चश्मा लगा हुआ है या अन्य कोई प्रॉब्लम है, आँखें फूल जाती है, आँखों में दर्द रहता है, पपड़ी, आँखों की कमजोरी, इन सभी के लिए एक और नुस्खा आप कर सकते हैं। ये भी धनिये का ही है। धनिये का जो रस है, सिंपली आपको उसको निकाल लेना है और रात को सोने से पहले आँखों में इसको डालकर सो जाना है। ऐसा आपको दिन में कम से कम दो तीन बार करना है। जब भी आप दिन में इसको करें तो 10-15 मिनट के लिए लेट लें, या जब लेटने की सुविधा हो तभी आप आँख में इसका रस डालें। ऐसा आप करते हैं तो आपकी रोशनी के लिए बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद होगा। जो लोग चश्मा पहने हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा भी धनिया बहुत सारे रोगों में फ़ायदा करता है। धनिये को, हरा धनिया, काली मिर्च, काला नमक, जीरा पाउडर, इन सबको मिलाकर आप रोज़ इसकी चटनी बनाकर खा सकते हैं। कब्ज की जिन लोगों को प्रॉब्लम रहती है उनके लिए बेहद raamabaan चीज़ है, बहुत फ़ायदा करेगी, लेकिन काफ़ी समय उपयोग करना होगा बीमारी के समय के हिसाब से। आपकी बीमारी यदि साल भर पुरानी है तो आपको हो सकता है छः सात महीने इसका लगातार उपयोग करना पड़े, लेकिन आराम आपको पहले दिन से ही मिलने लगेगा। इसके अलावा शरीर में कहीं सूजन हो जाती है, जलन होने लगती है, कभी कुछ जल जाए या कोई और तकलीफ हो जाए उस स्थिति में, तो आप हरे धनिये को पीस करके बारीक पीस लें इसको और इसको लगा दें। हरा धनिया ना मिलने पर सूखे धनिये को भी, सूखे धनिये के पाउडर को भी आप लगा सकते हैं। उसका एक लेप टाइप का बना लें, पानी के साथ मिलाकर और लगा दें, तो इससे सूजन में और जलन में तुरंत आराम मिलता। पेट में दर्द होने पर, एसिडिटी होने पर, पेट में जलन होने पर सूखा पाउडर जो आता है धनिये का, उसको मिश्री के साथ मिलाकर आधा आधा चम्मच दोनों चीज़ें ले लें और मिलाकर तुरंत पी जाए तो बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। इसके अलावा हरे धनिये की चटनी को आ, काले नमक के साथ भी यदि आप खाते हैं तो पाचन की तत्काल समस्या है, जैसे गैस हो रही है आपको, एसिडिटी टाइप की कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप काले नमक के साथ खाइए हरे धनिये की चटनी, तुरंत आपकी ये समस्या खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों ये थे कुछ घरेलू उपाय हरे धनिये के। इसको अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक ज़रूर करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।